आज हमारे साथ सुधीर राज सिंग जी है और आज हम उझे जानेंगे कि वाटिस कास्ट जाती क्या है तो सुधीर राज सिंग जी बताइए आमें देखिए जैसे कंप्यूटर होता है और कंप्यूटर दो चीजों से मिलके चलता है एक हार्डवेर और एक सौटवेर हार्डवेर में उसका सारा हिस्सा आता है जैसे उसका मॉनिटर है उसका कीबोर्ड है उसका सीपी यू है उसकी मैमोरी है रैम है उसमें कैमरा लगा हुआ है या उसमें स्पीकर है ये सारी चीजे हैं और एक अच्छा कंप्यूटर अगर सार जो होता है उसका कोई बजन नहीं होता ऐसे ही भगवान ने बताया कि जो सरीर चलता है उसके दो चीजें हैं एक hardware यानि रूप उसका सरीर सरीर के सारे अंग और एक उसका software जिससे वो चलता है जिससे उन्होंने मन कहा और यह जो मन का software है इसमें बहुत सारी file होती है बहुत सा तो यह जो मन की इस्थिति है जो मन का software है उसकी एक application है जिसको जाती कहते हैं और जाती का आप ध्यान देगे कोई बजन नहीं होता, कोई भौतिक चीज नहीं जाती, कहीं उठागे रखने सकते, कहीं उसको छीनने सकते, कहीं जानने सकते ये आपके मन की इस्तिती मन के अंदर चलती है एक व्यक्ति जो जाती मन में रखता है फाइल रखता है अगर वो भारत से, क्योंकि ये भारत में काम करती है भारत से अगर अमरीका चला जाए और वहाँ अमरीका के Mr. Sam से जाके बात करे तो वो अपनी जाती कितनी उसको इस्तमाल करता हो मगर वहाँ वो जाती नकारा निकम्य हो जाती है क्योंकि उनका software उसको receive नहीं करेगा वो जानता है नहीं है कि क्या होती है जाती इसलिए जाती का जो फरॉमना है वो weightless है उसके अंदर कोई physics नहीं है उसकी अंदर जितना भी है वो सारा software है और जाती भारत में पाई जाती है आप अगर विशेश ध्यान से देखेंगे और ध्यान पूर्वक कर जानेंगे तो आपको पता चलेगा कि जाती तुराने समय में नहीं थी भारत में जब भारत के मूल लिवासी लोग रहते थे तब यहाँ one भी नहीं था क्योंकि one कैसे बनेगा one जब बना जब भारत में भारत से कुछ लोग आए तो उनको कहा गया यह अवर्ण है हमारे वर्ग के नहीं है और हमें कहा गया हम वर्ग के हैं यानि हम मूल लिवासी वर्ग के हैं और वो बिना वर्ग के हैं फिर क्याई वर्ण बनें उसके बाद बुद्ध ने वो सारी करूतियां खतम की और बुद्ध के समय में एक भी जाती नहीं है बुद्ध के पूरे सहित्ते में कहीं कोई जाती का नाम नहीं है अगर वो जाती सब्द इस्तमाल लिया जो जाती बना है तो जाती का मतलब है जन्म जो किसी पसू का मनुस्य का जानवर का या जितनी भी जीब जो जर्म लेते हैं उनके जर्म से मतलब है उनके जर्म होने को जाती पाली के अंदर बोलते है बर कास सिस्टम नहीं है जाती का कोई तंत्र या जाती का कोई तत्व या जाती का कोई सिस्टम नहीं है ये बिल्कुल किलियर है और बुद्ध के समय के बहुत बाद के संस्कत साहित्ते में क्योंकि संस्काइबाद में संस्काइबाद में बनी तो वो जो बाद में साहित्ते बना उस साहित्ते के अंदर भी कहीं सिस्टेमेटिक वे में जाती नहीं है तो ये बात तैह हो जाती है कि जाती कोई अमर चीज नहीं है जाती बहुत बाद में बनी है और कोई भी ऐसा व्यक्ति जो इदावा करता है कि जाती उसने बनाई है वो जूट बोलता है क्योंकि जाती का फिनोमिना आटोमेटिक नैच्वल बना है और जाती का जो फिनोमिना बना है या जाती का जो सिस्टम बना है वो इस आधार पे बना है कि एक समू या एक व्यक्ति को जाती के तंत्र से सिस्टम से फाइदा होता है और दूसरे तंत्र को नुक्सान होता है जाती अगर आप जाती को छुपाएंगे या जाती को बदलेंगे या जाती से घवराएंगे या जाती से परिशान होंगे तो ये एक मनोवग्ञानिक कम्पूटर का फार्मूला है ये ऐसा सिटम बना हुआ है कि वो और ज्यादा मजबूत हो जाएगा और अगर आप उसको सिर्फ जान लेंगे आप उसका इस्तमाल बंद कर दीजिए उसे मानना बंद कर दीजिए सिर्फ आप उसको जान लीजिए तो जाती बहुत कमजोर होके खतम हो जाती है तो लगतार जानते रहने से जाती का नास हो सकता है जल्दी हो सकता है तो जानने के लिए आपको ये पता होना चाहिए कि जाती की उत्पतिया जातिया बनती कैसे है क्योंकि जितने भी भारत में अब तक लोग आए और जिन्हों ने जाती के उपर खोज की और जितने भी लोगों ने जाती के उपर बात की उस मेंसे किसी भी व्यक्ति ने आज तक ये बात नहीं खोजी कि पहली जाती कब बनी पहली जाती बनने का फार्मला भारत में क्या था जाती कैसे उत्पन हुई लोगों ने जातियों के वारे में डिसकस किया उनके परणामों के वारे में बताया उनके दुस्ट परिम्लाव के वारिम बताया उनकी चर्चाएं बहुत हुई कितने प्रकार की होती हैं कैसी होती है यानि हम उनकी विसेश्था हैं तो बता रहे हैं उनकी उप्योकता बता रहे हैं उनकी अनुप्योकता बता रहे हैं पता रहे हैं कि देश के लिए ये नुक्सान दायक हैं, देश के लिए अच्छी है, मगर हम इस बात को नहीं बता रहे हैं कि पहली जाती कैसे बनी, अगर आप ये समझ लेते हैं कि पहली जाती कैसे बनी है, तो फिर आपके हाथ में वो सुद्धा आ जाता है कि जाती का विना बठानी पड़ेगी कि जाती created है बनाई गई है और स्वेत बनी है तो ये खतम भी स्वेत होगी या खतम की की जाएगी ये बात आपको बलुकुल बठानी पड़ेगी कि जाती अजर अमर नहीं है जो लोग बहुत ज़्यादा मायूस हो गए हैं जो बहुत ज़्यादा परिसा क्योंकि उसका फायदा उसे मिलता है और जिसको नुकसान होता है इसका वो हमेसा चाहेगा कि जाती खतम हो तो दो तरह के लोग इसको खतम कर सकते हैं एक तो जो जाती से फायदा उठा रहा है अगर वो अपना फायदा लेना बंद कर दे और एक वो जो जाती से नुकसान उ आप ये देखेंगे, मैं भारत की दो प्रिमुक जातियों के बार में आपको बताता हूँ, जैसे एक जाती है जो पाकिस्तान, इरान और भारत के सभी उत्री दशनी दिस्ते हैं, पूरे देश के अंदर मिलती है, जिसको चमार कहते हैं, चमार जाती सबसे ज़्यादा लोगो चमार सब की उत्पत्ति क्या है, चमार की मिनिंग क्या है, मतलब कि अगर आप ये बात जान लेंगे, तो चमार सब से आप भागेंगे नहीं, फिर आपको पता चल जाएगा कि चमार की उत्पत्ति कैसे है, क्यों कैई लोगों ने इसको बदलने का प्रियास किया, इसके ना लगती है भगवान के समय तक चमार नाम था ही नहीं पूरे पाली साहित्ते में एक सिंगल सब्द भी नहीं है चमार आज के संदर्ब में कैसा बताते हैं कि चमार चमडे का काम पहले के समय करते थे वो चमडे का काम करने वालों को चमार बोलते हैं जबकि ये बात बड़ी अंदर दो काम सबसे पहले मनुष्च ने सीखे जब आग आई आग के बाद में जब उसमें सभयतानी लगी पहला काम तो वो करता था जंगल में जाके जंगली पसू से अंडे लाना, मास लाना और मास के बाद में उसकी हड़ी का उसको बचाने उड़ने गरूप में और दूसरा काम वो करता था जंगल जाके साख, सब्जी, फल, फरूट और लखणिया इखटी करने का जड़ी बोटी इखटी करने का तो इसमें जो पहला वाला काम है वो काम ज़्यादा मेहनत का होता था क्योंकि उसमें जंगली जानवर भी मानना होता था कई वारश में जान भी जाती थी और ये जितनी ज़्यादा जो व्यक्ती खाल इखटी करता था क्योंकि जो खाल होती थी उसको पुराने समय में बुद्ध के समय से पहले भी चीवर बोलती थे चीवर, चादर नाम नहीं था जब तक, आज हम उसको चादर बोलते हैं, तब ये चीवर नाम था तो जिसके पास जितनी ज़्यादा खाल होती थी, जितनी ज़्यादा चीवर होते थे वो उतना ही संपन, उतना ही जदार और इतना ही बड़िया माना जाता था क्योंकि ठंड के समय में खाल ही सरीर को बचा दी थी और जब आदमी ने साधना करनी शुरू की तो वो नीचे फरवाली खाल जमीन पे किसी जानवर की जैसे शेर की या भालू की जो प्राप्त होती थी उसको ओड़ता था उसको बचाता था और वहां बैटके वो ऐसे करके साधना करता था और इसी के तंबू बनते थे और इसी का बैग बनता था हाथ से सिलके, हड़ियों से सिलसिलके और इसी को ओड़ते थे और जिस समुदाय के पास में जिस घर के पास में जितनी ज़्यादा खाल होती थी उतना ज़्यादा वो मालदार, रईस और इजदार होता था और वो उसको ओड़ता भी था फरवाली खाल को ओड़ के बैठना बहुत शान की बात होती थी ये बुद्ध से समय की पहले की बात है बगर बुद्ध के समय में कपड़ा बन गया जब कपड़ा बन गया तो लोगों ने खाल को ओड़ना बिचाना कम कर दिया अबर खाल की उपव्यक्ता कम नहीं हुई चमड़े के समान से जानवरों की बैल्ट जानवरों के घोड़ों के उपर की समान घरों के समान ये सारे बनते रहे तो आज के समय में भी प्रवाइस संपन चुकि वो हिहां के मालिक थे माना जाता था तो कुछ लोगों ने उनके काम को बुलकुल ही गंदा अपमानित सक करके और एक पचारित करके उस काम को अपने कपजे में ले लिया क्योंकि उस काम से उनकी सबसे ज़्यादा इजट होती थी, सब्यादा मान सम और बुद्ध के समय में कपड़ा आ गया था तो बुद्ध के समय में कपड़ा आने के बाद बुद्ध ने जब राज अपने राजशाही कपड़े अपने अच्छे वाले कपड़े त्यागे और सबसे पहले जो कूड़े पर बना हुआ जो कूड़े के धेरों पर पड़े प्राप्त किया तो चीवर की वैल्यू बहुत ज्यादा हो गई चीवर की प्रसंसा बहुत ज्यादा हो गई चीवर का मान सम्मान बहुत ज्यादा हो गया बुद्ध ने जब जगे जगे स्कूल खोले और स्कूल खोलने के बाद चादर वही चीवर एक जैसा टीचर के लिए औ वो एक रंग में रखते थे जो पेड़ की खालती उसमें वो रंग दे थे और चीवर की इतनी ज्यादा इज्जत हो गई कि अगर कहीं टंगा हुआ भी मिल जाए तो उसको लोग इज्जत दियार करते थे और असोक के समय तो चीवर बहुत ही उच्छ अवस्था में था क्यों प्योंकि उस समय लोग जो चीवर धानक करते थे इसकूल में जाते थे वो एक दिन के लिए दस दिन के लिए एक महने एक साल के लिए ऐसे भी जाते थे ते उसका अनुक्रण नहीं गया जब हम चादर लपेटने ऐसे तो चीवर की तरह होती है उसका संबान होता है किसी को ह किसी की चादर में अगर चीवर में दाग आ जाया इसका मतलब वो पंच्छील के नियमों को अच्छी तरह से नहीं मानता है किसी का अगर चीवर या चादर अगर मुर्दे के उपर चड़ाते हैं तो हम यह मानते हैं कि उसको सम्मान दिया जा रहा है बहुत सारे लोग जो स्कूल एक दिन ने गए बिहार एक दिन ने गए मगर चीवर की इज़त होती थी तो वो ऐसे चीवर डालके अपना फूटू लगा के बैठते हैं जैसे एक बहुत ज़्यादा ग्यानी और बहुत ज़्यादा दियानी लोग हैं ऐसा करके चीवर की जो ख्याती है वो आज भी है क्योंकि चीवर आज की चादर है और इसी समय असोक ने जो 84,000 कितावें पत्थर की बनवाईं और सलालेक बनवाई जिनकों सलालेक बोलते हैं या पत्थर कितावें और जो इरान से लेके बरमा तक लगवाईं उसमें कहीं भी चमार सब्द का जिकर नहीं है मगर चीर का और चीवड का जिकर हर जिए तो यह चीवर चीवड और चादर यह जब आगे बढ़नी शुरू ही तो अचाना के यूठ σब्द गायब हो गया और नए सब्दाने शुरू हो गया क्योंकि यह लोग जो चीवर में पढ़ते थ और चीवर के ग्यानी थे, चीवर को जानते थे, इनकी संख्या भारत में सरव्यगापी थी, क्योंकि उस समय जो इन्वेड हुए थे, जो बाहर से लोग आये थे, वो तो 1% से भी कम थे, और भारत के मूल निवासी 99% से भी अधिक थे, तो सारे लोग चीवर धारी थे, क्यों चमण कहा गया, चंडाल कहा गया, चूडा कहा गया, जितने भी सब दो चादर से समदे जगे-जगे भासाओं में बदलते चले गे, और चादरों के ओडने का, बिछाने का एक बाद में चलनसा हो गया, ये नाम पढ़ गे, चीवर खतम हो गया, और ये नाम पर्मारेंट हो के कास्ट बनते चले गे, जिनको उनके खांदर के नाम से पचाना चाता था, तो पहली बार जो नाम पढ़े, वो इस तरह से पढ़ने सुरू हुए, और पाली में सारे एक्षरों का, सारे नामों का जिक्र मिलता है, मगर किसी की जाती का नहीं मिलता, जाती का इसलिए नही क्योंकि सफाई का काम बुद्ध के समय तक था ही नहीं, लोग अपनी सफाई अपने आप करते थे, ऐसा विनर पीटेक में सारा रूल नियम दिया दिया हुआ है, तो जब लोग अपनी सफाई अपने आप करते थे, और सफाई का कोई काम नहीं, और सफाई के नियम थे, और असल भगवान ने जब पहली बार विपस्टना का अभ्यास करना शुरू किया, तो विपस्टना के अभ्यास में एक उच्चतर अवस्था आती है, एक उच्ची अवस्था आती है, जिसमें पूरा सरीर हवा में विलीन हो जाता है, हवा में घुल जाता है, हवा में भंग हो ज तो अवस्ता होती है सरी को जानने की और मन को जानने की वो उच्छतम अवस्ता होती है। ऐसे उच्छतम अवस्ता वाले को उन्होंने भंग ग्यानी कहा गया और उस व्यक्ति को भंगी कहा गया। तो भगवान बुद्ध सबसे पहले जब यह अवस्ता प्राप्त किये तब भंगी केलाए और सुनीत ने जब ये अवस्ता प्राप्त की तो सुनीत भी भंगी अवस्ता में केलवाए और वो भंगी हुए और जितने भी महान प्रचारक हुए, महान टीचर हुए जो ज़्यादा पड़े लेखे थे क्योंकि चीवर धारन करने वाले जो लोग थे वो तो सारे थे और उसमें जो भंग ग्यान प्रात करने वाले थे वो कम थे, तो भंग ग्यानी की अवस्ता उपर की अवस्ता है, भंग ग्यानी को क्योंकि बाद में ऐसा कहा गया कि भंग सब्द का मतलब है कि जो कहीं यग करते ते-धो पौधे का नाम है उसको खाते हैं तो उनको बंग खानेवालों को भंगी बोलते हैं यह बिल्क गलत है प्राचीन सम Base में पा Like व्हीए लोग वो बहुत उची अवस्था में हैं इन्फेक्ट जो चीवर, चमार, चमर, चूड़े, चमर हैं इनसे भी उची अवस्था में वो माने गए हैं क्योंकि वो अवस्था और उनका ग्यान उसता मिस्तरगा था ये बलकुल इस पश्ट है लाल बही का मतलब है लाल कपड़े पहनने वाला बेगमी जिसको भिक्चु बोला करते हैं क्योंकि भिक्चु जो होता है, टीचर जो होता है वो लाल कपड़े पहनता है और उसको हम चीवर बोलते हैं जैसे चौधरी का मैंने आपको बताया है कि जो चीवधान करता है उसको चौधरी बोलते हैं ऐसे ही जो अरहत होता है अरहत का मतलब होता है ऐसा ग्यान जिसमें आपका सारा दुख दूर हो जाता है उसको अरहत अवस्था बोलते हैं तो अरहत या अरिहंत अवस्था अरिहंत बोलते हैं जैनियो में अरहत या अरिहंत तो ऐसे करते करते जैसे चांडाल लोग हैं, तो चंड परजोत जो एक राराजा थे अवंति के बुद्ध कालीन, अवंति के राजा चंड परजोत, चंड परजोत का मतलब है, चंड का मतलब है, चंड का मतलब है चंड, चंड माने चतुर, चतुर परजोत माने जो प्रजुल हैं जो गुण उनके अंदर आए जो वो चतुल लोग थे वो गुण उनके थे इसलिए उनको ऐसा करके बुला गया चुकि उनका राज चला गया उनकी सत्ता चले गई राज और सत्ता जाने के बाद में वहीं उनके गुण अगुण में परिवर्तित होगे और वो अपनी भासा भूल के पाली भासा का धिन करेंगे तो आपको पता चलेगा कि जितने भी नाम भारत में हैं गाओं के और जितने भी नाम जो निम्न जातियां जिनको छोटी जाती बोला जाता है जिनको अपमान जाती बोला जाता है वो सबी अपने सौर रेकी गाथाओं की कहानी बताते हैं जैसे धानुक है, धानुक का मतलब है जो धम का अनुकरन करता हूँ, धम का अनुकरन करने वाले को धानुक बोला गया, जैसे पांच सील में जो वास करता है, उसको बोला पंच सील वासी, यानि पासी या पासवान बोला गया, जैसे महार है, महार का मतलब है मार को हराने वाल वो सारे के सारे आप किसी भी भासा में देखेंगे, सारी भासा है पाली प्राकर्तिक से बनी हुई हैं, सभी भासाओं में उनकी शौर्य गाथाएं लिखी पड़ी हैं, सिर्फ आपने अच्छी तरह से उनको देखना और जानना है, अगर आप देखना जानना समझ जाते हैं, और देखना जानना सीख जाते हैं तो जात इतनी ही देर का काम है जितनी देर में मैंने ये चुटकी बजाई क्योंने ये एक मनुवग्यानिक है आप इसका इस्तमाल करेंगे ये बहुत तेजी से बढ़ेगी आप इसको छुपाएंगे यह बहुत तेशे बढ़ेगी आप इससे डरेंगे यह अरती तेशे बढ़ेगी आप इससे बदलेंगे जैसे उत्तर परदेश के अंदर चमारूने कुछने जाटव कहा जाटव कहने से कोई फाइदा नहीं हुआ औंको जाटव कहने से सिवाए इसके क्योंकि जो उसके गुणों चले आ रहे हैं जो उसका फिनोमिना है जो फाइल काम करती है वो वैसे ही कर रहे है फाइल का नाम बदलने से कम्पूटर में आप एक फाइल है उसका नाम बदलने से उसके गुणों को नहीं बदल सकते अगर आपको उसे जानना है कि यह कैसे डीट हो सकती है कैसे बनी है तो आप उसको डीट कर सकते हैं फिर वो नहीं आएगी तो आपने उसको जानना है मानना नहीं है अगर आप जाती को मानेंगे तो जाती मजबुत हो जाएगी और अगर आप जाती को जानेंगे तो जाती ऐसे गाय हो जाएगी धन्यवाद